AB de Villiers के IPL CAREER से जुड़ी कुछ इंटरेस्टिंग बातें 2008 से लेकर अब तक। AB de Villiers 2008 से 2020 तक इकतीस सौ बानवे बॉल फेस किए हैं, जिसमें अड़तालीस सौ उनचास रन बनाए हैं, 390 चौके और 235 छक्के की मदद से। AB de Villiers 2008 में अंठानवे बॉल में पंचानवे रन बनाए हैं, पाँच चौके और एक छक्के की मदद से और उनका औसतन 19 है, छियानवे पॉइंट तिरानवे के strike rate के साथ और 26 highest score बनाए हैं। AB de Villiers 2009 में 355 बॉल में चार सौ पैंसठ रन बनाए हैं, उनचालीस चौके और 12 छक्के की मदद से और उनका औसतन इक्यावन पॉइंट छियासठ है, एक सौ तीस पॉइंट अंठानवे के strike rate के साथ एक शतक और तीन अर्धशतक लगाए हैं 105 highest score के साथ। AB de Villiers 2010 में 119 बॉल में 111 रन बनाए हैं, सात चौके की मदद से और उनका औसतन पंद्रह पॉइंट पचासी है, तिरानवे पॉइंट सत्ताईस के strike rate के साथ और 45 highest score बनाए हैं। डिविलियर्स 2011 में दो सौ तैंतालीस बॉल में 312 रन बनाए हैं, इक्कीस चौके और 14 छक्के की मदद से और उनका औसतन चौंतीस पॉइंट छियासठ है, एक सौ अट्ठाईस पॉइंट उनचालीस के strike rate के साथ और दो अर्धशतक लगाए हैं पैंसठ highest score के साथ। AB de Villiers 2012 में एक सौ अंठानवे बॉल में 319 रन बनाए हैं, 26 चौके और 15 छक्के की मदद से और उनका औसतन उनचालीस पॉइंट सतासी है, एक सौ इकसठ पॉइंट ग्यारह के strike rate के साथ और तीन अर्धशतक लगाए हैं चौंसठ highest score के साथ। AB de Villiers 2013 में 219 बॉल में 360 रन बनाए हैं, चौंतीस चौके और 15 छक्के की मदद से और उनका औसतन 36 है, एक सौ चौंसठ पॉइंट अड़तीस के strike rate के साथ और दो अर्धशतक लगाए हैं चौंसठ highest score के साथ। AB de Villiers 2014 में दो सौ उनचास बॉल में तीन सौ पंचानवे रन बनाए हैं, 26 चौके और 24 छक्के की मदद से और उनका औसतन पैंतीस पॉइंट नब्बे है, एक सौ अंठावन पॉइंट तिरसठ के strike rate के साथ और तीन अर्धशतक लगाए हैं नवासी highest score के साथ। AB de Villiers 2015 में दो सौ तिरानवे बॉल में 513 रन बनाए हैं, 60 चौके और 22 छक्के की मदद से और उनका औसतन छियालीस पॉइंट तिरसठ है, एक सौ पचहत्तर पॉइंट जीरो आठ के strike rate के साथ एक शतक और दो अर्धशतक लगाए हैं 133 highest score के साथ। AB de Villiers 2016 में 407 बॉल में छह सौ सतासी रन बनाए हैं, संतावन चौके और सैंतीस छक्के की मदद से और उनका औसतन बावन पॉइंट चौरासी है, एक सौ अड़सठ पॉइंट उनासी के strike rate के साथ एक शतक और छह अर्धशतक लगाए हैं एक सौ उनतीस highest score के साथ। AB de Villiers 2017 में एक बॉल में 216 रन बनाए हैं, 12 चौके और 16 छक्के की मदद से और उनका औसतन 27 है, एक सौ बत्तीस पॉइंट इक्यावन के strike rate के साथ और एक अर्धशतक लगाए हैं नवासी highest score के साथ। AB de Villiers 2018 में 275 बॉल में 480 रन बनाए हैं, उनचालीस चौके और 30 छक्के की मदद से और उनका औसतन तिरपन पॉइंट तैंतीस है, एक सौ चौहत्तर पॉइंट चौरासी के strike rate के साथ और छह अर्धशतक लगाए हैं नब्बे highest score के साथ। AB de Villiers 2019 में दो बॉल में 442 रन बनाए हैं, इक्कीस चौके और 26 छक्के की मदद से और उनका औसतन चौवालीस पॉइंट बीस है, एक सौ चौवन के strike rate के साथ और पाँच अर्धशतक लगाए हैं बेरासी highest score के साथ। AB de Villiers 2020 में दो सौ छियासी बॉल में चार सौ चौवन रन बनाए हैं, तैंतीस चौके और तेईस छक्के की मदद से और उनका औसतन पैंतालीस पॉइंट चालीस है, एक सौ अंठावन पॉइंट चौहत्तर के strike rate के साथ और पाँच अर्धशतक लगाए हैं तिहत्तर highest score के साथ। सो गाइस, यह इन्फॉर्मेशन आप लोगों को कैसा लगा और नेक्स्ट किस प्लेयर का डिटेल अपडेट चाहिए कमेंट करें और इस तरह के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए CricketerCorner को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।